सभी किसान मित्रों को नमस्कार, आप सभी का जोरदार स्वागत करता हूं आपके और मेरे YouTube channel INFOTECH_FARMING_LEADER में। किसान मित्रों, दिनांक है 14 जनवरी 2022, वार है शुक्रवार, समय हुआ है 9:30। बात कर लेते हैं किसान मित्रों मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी की। शाजापुर मंडी की आवक की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करवाई जा रही है किसान मित्रों, और साथ ही साथ कल के भाव की। आज का जो भाव है उसके लिए आपको 11 बजे तक इंतज़ार करना पड़ेगा। शाजापुर मंडी आज चालू है। शाजापुर मंडी में 11 बजे के समथिंग में शाजापुर मंडी का एक वीडियो आएगा जिसमें आपको संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी भाव की और आवक की उपलब्ध करवा दी जाएगी। आ, इस वीडियो में आपको कल के भाव की और आज की आवक की जानकारी उपलब्ध करवाई जा रही है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एक छोटा सा कमेंट कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार अगर विजिट किए हैं तो दोनों हाथ जोड़कर निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन दबा लीजिएगा ताकि जो मेरे आने वाले वीडियो है उनके नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। शुरुआत करते हैं शाजापुर मंडी की लहसुन की आवक से। लहसुन की किसान मित्रों अगर आज की बात करें आवक की तो 8000 से 9000 कट्टे की आवक देखने को मिली है। बात कर लेते हैं आलू की आवक की, 1500 कट्टे की आलू की आवक देखने को मिली है। पुराने प्याज के किसान मित्रों 500 कट्टे की आवक देखने को मिली है। नए प्याज की अगर बात करें तो 9 से 10 हज़ार कट्टे की आवक देखने को मिली है, यानी कि सभी चीज़ों में बढ़ोतरी है आज। बात कर लेते हैं कल के भाव की। कल का शाजापुर मंडी का देसी प्याज का भाव रहा था ऊपर में सोलह सौ रुपये, सत्रह सौ रुपये तक। नए NASHIK_PYAJ का जो रेट था ऊपर में लास्ट पोजीशन रहा था चौबीस सौ रुपये। वेदांत वाले के यहाँ तेईस सौ बावन रुपये और राठी जी के यहाँ चौबीस सौ रुपये और नर्मदा इंटरप्राइजेस के यहाँ तेईस सौ रुपये, जय गुरु कृपा फड़ पे भी चौबीस सौ रुपये का समथिंग समथिंग और सुंदरलाल जी के यहाँ भी चौबीस सौ रुपये के समथिंग में प्याज बिका था। बात कर लेते हैं लहसुन की। लहसुन का जो भाव है बहुत डिम है, बहुत नरम चल रहा है लहसुन अभी। दो सौ रुपये प्रति क्विंटल से लगा के सोलह सौ रुपये बिल्कुल रेयर लहसुन जो रहती है, बिल्कुल बीजू लहसुन, रेयर लहसुन जो होती है उसी का रेट है सोलह सौ रुपये तक। और इक्का दुक्का लाट सोलह सौ रुपये से लगा के दो हज़ार रुपये तक बिका था कल शाजापुर मंडी में। और ओवरऑल भाव की अगर बात करें तो अट्ठारह सौ रुपये तक बिकी लहसुन, लेकिन एक दो लॉट ऊपर गए थे। बात कर लेते हैं हम कि आज का क्या माहौल होने वाला है। आलू की बात कर लेते हैं कल की। कल आलू तेरह सौ रुपये, चौदह सौ रुपये तक लास्ट पोजीशन बनी, बनी थी आलू में, तेरह सौ चौदह सौ रुपये। बाकी लोकल आलू तो वही आठ सौ रुपये तक प्रति क्विंटल तक गया था, दो सौ रुपये से शुरुआत थी। आज देखते हैं कितना क्या उठापटक रहती है, क्योंकि आज लगभग लगभग भारत की अस्सी प्रतिशत मंडियां बंद है, लेकिन शाजापुर मंडी आज चालू है, तो हो सकता है कि प्याज में आज उछाल हो। और देखते हैं, वो तो ग्यारह बजे के वीडियो में आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी जानकारी। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर बाहर ना जाए। आप सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं, ढेरों बधाइयाँ। और आने वाले समय में ग्यारह बजे एक वीडियो आएगा, उसको आप देखना न भूलें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।